उपो ने हाली में ही चीनी मार्किट में उपो A92S 5G को लाँच किया था वहीं अब कमपनी ने यूजर्स को इंतजार को देखते हुए अपने मोस्ट अवेटेड स्मार्टपोन फाइंड एक्स टू लाइट को भी आधिकारिक तौर पर लाँच कर दिया है फिलाल इस स्मार्टपोन को यूरोप में लाँच किया गया है लेकिन अन्य देशों में इसके लाँच से उपलबधता को लेकर कमपनी ने कोई खुलासन नहीं किया है ओपो फाइंड एक्स टू लाइट में खास फीचर के तौर पर 48 मिगापिक्सल का क्वार्ट रियर कैमरा सेटप दिया गया है और यह स्नैप ड्रेगन 765 चिप सेट पर काम करता है ओपो फाइंड एक्स टू लाइट की कीमत और उपलबधता की बात करें तो ओपो फाइंड एक्स टू लाइट को यूरोप में 500 यूरो यानि लगबग 42,000 रुपे की कीमत के साथ लाँच किया गया है यह पल वाइट और मून लाइट ब्लैक दो कलर वेरियेंट के उपलबध होगा हाला कि कमपनी ने अभी इसकी उपलबधता का खुलासा नहीं किया है वही ओपो फाइंड एक्स टू लाइट के स्पेसिलिकेशन और फीचर की बात करें तो ओपो फाइंड एक्स टू लाइट में फुल एचडी प्लस रेजोल्यूशन के साथ 6.4 इंच का OLED डिस्पले दिया गया है फोन में 20 इस्टू 9 एस्पेक्ट रेशियो और 60 हट्स रिफ्रेश रेट मौजूद है फोन की स्क्रीन कॉनिंग गोरिला ग्लास 5 से कोटेड है और इसमें इसी क्योर्टी के लिए इंडर डिस्पले फिंगर्पिंट सेंसर दिया गया है फोन का वजन 180 ग्राम है और यह क्वाल कॉम स्ट्राइब डैगन 765 प्रोसेसर पर काम करता है ओपो फाइंड एक्स टू लाइट में क्वाड डियर कैमरा सेटप दिया गया है फोन में पावर बैकप देने के लिए 4000 एमेज की बैटरी मौजूद है जो की वूख 4.0 फ्लेश चार्ज के साथ आती है कंपनी का दावा है कि फोन की बैटरी 20 मिनट में 50% तक चार्ज होने में सक्षम है यह फोन एंडरोइट 10 पर आधारित और इस पर काम करता है करता है